खराब खान-पान और बिगड़ती जीवनशैली की वजह से शरीर कई गंभीर बीमारियों की चपेट में आ जाता है। इन्हीं में से एक है फैटी लिवर, जिसमें लिवर में चर्बी जमा हो जाती है। फैटी लिवर की समस्या खासकर उन लोगों को जल्दी घेरती है जो चर्बी युक्त यानी कि हाई फैट डाइट लेते हैं और शराब का सेवन बहुत ज़्यादा अधिक करते हैं। बदलती जीवनशैली और खान-पान ने फैटी लीवर की बीमारी को दिया है। जब लीवर में फैट की मात्रा बढ़ने लगती है तब उसे फैटी लिवर डिजीज कहते हैं। वहीं मेडिकल टर्मिनोलॉजी में या मेडिकल भाषा में इसे लिवर डिसऑर्डर के नाम से जाना जाता है। फैटी लिवर डिजीज का आयुर्वेदिक उपचार भी होता है। भारतीय आयुर्वेद में फैटी लिवर की आयुर्वेदिक दवा और इलाज दोनों ही मौजूद हैं। फैटी लिवर होने के कुछ मुख्य कारण हैं जो अगर आप समझ जाएं तो इससे आप बच सकते हैं। फैटी लिवर डिजीज दोस्तों आपको मुख्यतः दो तरह की देखने को मिलती है, जिनमें शामिल है अल्कोहल फैटी लिवर डिजीज और non alcohol fatty liver disease. इन दोनों नाम से ही दोस्तों पता चलता है कि एक अल्कोहल के सेवन से होती है तो दूसरी उनको भी दोस्तों ये हो सकती है जो अल्कोहल यानी कि शराब का सेवन नहीं करते हैं। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल knowledge sathi पर। दोस्तों वर्तमान समय में फैटी लिवर की बीमारी के बारे में सभी को पता होना चाहिए। फैटी लिवर की बीमारी को समय रहते पहचानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फैटी लिवर डिजीज़ के लक्षण को अगर आप पहचान लेते हैं तो दोस्तों इसके लिए आप रोकथाम के उपाय अपना सकते हैं और ज़रूरी उपचार को भी ले सकते हैं। अगर दोस्तों हम फैटी लिवर की समस्या होने पर देखने वाले कुछ लक्षणों की बात करें तो दोस्तों आप आसानी से इसे देखकर पहचान सकते हैं। दोस्तों फैटी लिवर की समस्या होने पर आपको कुछ कॉमन लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे कि मुंह से स्मेल आना, आंखों के नीचे काले धब्बे पड़ना, पेट में हमेशा दर्द रहना, खाने का सही ढंग से पाचन ना होना, स्किन पर सफ़ेद धब्बे पड़ना, यूरिन या स्टूल का रंग बहुत ज़्यादा गहरा हो जाना। लिवर की खराबी के कारण दोस्तों कुछ अन्य लक्षण भी आपको देखने को मिल सकते हैं जो कि टेस्ट के बाद ही आपको पता चलते हैं। अगर दोस्तों ऐसे में खराबी हो या लीवर पर फैट जमा हो या फिर बहुत वो बड़ा हो गया हो, लीवर का साइज बढ़ गया हो, तो दोस्तों ऐसे में पानी भी नहीं हजम हो पाता। त्वचा पर सफ़ेद धब्बे पड़ने लगते हैं जिस जिसे हम लिवर स्पॉट भी कहते हैं। अगर हमारा लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा है तो जैसे कि हमने आपको बताया कि दोस्तों ऐसे में मुंह से गंदी बदबू आने लगती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मुंह में अमोनिया ज़्यादा रिश्ता है। आंखों के नीचे धब्बे पड़ने लगते हैं जिस पर आपके खराब हेल्थ का साफ असर दिखाई देने लगता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि फैटी लीवर के लक्षण देखने पर आप क्या-क्या आयुर्वेदिक उपचार या फिर औषधियों का प्रयोग कर सकते हैं, जिनका प्रयोग करके काफ़ी हद तक दोस्तों आप अपनी फैटी लीवर की समस्या को खुद से कम कर सकते हैं या किसी आयुर्वेदिक एक्सपर्ट की सलाह से दोस्तों आप इन उपायों को अपनाकर इस समस्या को ठीक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस लिस्ट में हमारी पहली औषधि है giloy. giloy का नाम दोस्तों आपने बीते एक वर्ष में बहुत ज़्यादा सुना होगा। giloy को दोस्तों आयुर्वेद में अमृत यानी अमृता के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है।
लिवर को हेल्दी रखने में भी giloy कारगर माना जाता है। वहीं पाचन क्रिया को मजबूती प्रदान करने में भी दोस्तों giloy का बहुत ज़्यादा रोल रहता है। साथ ही साथ दोस्तों ये शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। इससे लिवर में किसी भी तरीके के संक्रमण का खतरा भी कम हो जाता है। जो लोग दोस्तों फैटी लिवर से पीड़ित हैं उन लोगों को दोस्तों इसका प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि ये लिवर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होता है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आपको समस्या है फैटी लिवर की तो आपको giloy को अपनी लाइफ में या डेली रूटीन में ऐड ज़रूर कर लेना चाहिए। इसके बाद दोस्तों जो हमारी अगली औषधि है वो है आंवला। फैटी लिवर की परेशानी से निजात पाने के लिए आयुर्वेद में आंवले को भी बहुत ज़्यादा मददगार बताया गया है। आंवला में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं जो लिवर की गतिविधियों को बेहतर बनाने में फ़ायदेमंद साबित होते हैं। दोस्तों एक्सपर्ट मानते हैं कि फैटी लिवर से छुटकारा पाने के लिए रोज़ाना तीन से चार कच्चे आंवला का सेवन करना चाहिए। आप चाहें तो दोस्तों सूखे आंवला का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको भी आप अपनी लाइफ में ऐड ज़रूर करिए। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे अतिरिक्त उपाय हैं या अदर दोस्तों जो ऑप्शन है जिनको आप अपना सकते हैं उनमें शामिल है green tea. Green tea में भी दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, ये लिवर को सही तरीके से काम करने और लिवर फैट से छुटकारा दिलाने में आपकी मदद करते हैं। फैटी लिवर को दोस्तों ठीक करने के उपाय के रूप में आप green tea का सेवन करना शुरू कर दीजिए। दोस्तों इससे भी आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। कुछ दोस्तों अगर हम घरेलू उपायों की बात करें तो आप हल्दी का सेवन कर सकते हैं। हल्दी का उपयोग लगभग दोस्तों सभी घरों में एक मसाले के रूप में होता ही है, लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि हल्दी फैटी लिवर के इलाज में भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। लिवर संबंधी समस्या में दोस्तों हल्दी का उपयोग करने से इसको हेपेटोप्रोटेक्टिव लिवर की क्रियाशीलता को बनाए रखने में मदद करता है, यानी कि आपका लिवर का जो फंक्शनिंग है दोस्तों वो प्रॉपरली काम करता रहता है, उसमें आपको ज़्यादा परेशानी देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा दोस्तों आप सेब के सिरके का दोस्तों प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों जिसे हम एप्पल साइडर विनेगर के नाम से जानते हैं, दोस्तों ये भी फैटी लिवर में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। ये लिवर में जमे फैट को कम करने में दोस्तों आपकी मदद करता है, तो इसको दोस्तों आप अपनी लाइफस्टाइल में या अपनी डाइट में ऐड ज़रूर करिए। इसके अलावा दोस्तों आप ले सकते हैं karela ka juice और अश्वगंधा। karela ka juice दोस्तों वैसे ही बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, आप सभी ने सुन रखा होगा करेले के जूस के कितने फ़ायदे होते हैं। लेकिन दोस्तों करेले का सेवन करने से आप फैटी लिवर की समस्या से बच भी सकते हैं। करेले में दोस्तों पाए जाने वाले विशेष प्रकार के तत्व फैटी लिवर की समस्या होने से रोकने में मदद करते हैं। अगर आप फैटी लिवर की समस्या से दोस्तों पीड़ित हैं तो अपनी डाइट में करेले की सब्जी या जूस का सेवन आप बढ़ा दीजिए। इसके सेवन से दोस्तों कुछ ही दिनों में आपके जो लक्षण हैं दोस्तों उनमें आपको कमी देखने को ज़रूर मिलेगी। वहीं बात करें अश्वगंधा की दोस्तों तो माना जाता है अश्वगंधा का सेवन करने से लिवर हानिकारक टॉक्सिन से बचता है।
साथ ही साथ दोस्तों अश्वगंधा में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं। इसका रोजाना सेवन करने से लिवर की सूजन को कम करने में मदद मिलती है। एक्सपर्ट का दोस्तों मानना है कि इसका सेवन करने से लिवर डैमेज होने का खतरा भी टाला जा सकता है। तो ऐसे में दोस्तों अश्वगंधा आपको मार्केट में कई तरह की फॉर्म में मिल जाता है, आप उसे परचेज करिए दोस्तों, उसका यूज़ करना आप शुरू कर दीजिए। इससे भी दोस्तों काफ़ी हद तक आप अपने फैटी लीवर की समस्या को कम कर सकते हैं और लीवर से संबंधित जो भी डिसऑर्डर है उनमें भी दोस्तों आपको आराम ज़रूर देखने को मिलेगा। दोस्तों इन सब उपायों के साथ साथ आपको कुछ चेंजेस भी करने की ज़रूरत होती है अपनी जीवन शैली में। कुछ ऐसे बदलाव दोस्तों जो कि आपको अपने पूरे day to day life style में चेंजेस करने होते हैं, क्योंकि जब तक आप अपनी पुरानी लाइफ को चेंज नहीं करेंगे आपको इनमें से किसी भी औषधि के फ़ायदे देखने को नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों अगर हम कुछ उपायों की बात करें जो कि आपको ज़रूर अपनाने चाहिए या बदलाव करने चाहिए अपने जीवन में, तो दोस्तों आपको अपनी डेली डाइट में ताज़े फल और सब्जियों का सेवन ज़्यादा करना चाहिए। ऐसा खाना खाइए जिसमें फाइबर ज़्यादा हो, जैसे कि फलियां, साबुत अनाज, दलिया आप ले सकते हैं, या ऐसी कोई भी चीज़ जिसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा हो। अल्कोहल और ड्रिंक दोस्तों, यानी अल्कोहल को तो आपको पूरी तरह से बंद ही करना होगा दोस्तों। अगर आप अल्कोहल ऑलरेडी ले रहे हैं फैटी लिवर की समस्या होने पर, तो दोस्तों फिर इसको ठीक कर पाना बहुत ही मुश्किल है। उसके अलावा दोस्तों green tea का यूज़ हमने आपको ऑलरेडी बताया है, green tea का यूज़ आप ज़रूर करिए क्योंकि ये आपके लिवर पर जमे फैट को कम करने का काम करती है। उसके अलावा दोस्तों आपके जो लिवर की फंक्शनिंग है उसको भी अच्छा रखती है। तला भुना दोस्तों जो फूड होता है या जो जंक फूड होता है जो कि मार्केट में आपको मिलता है, उसको आपको दोस्तों पूरी तरह से बंद कर देना चाहिए, क्योंकि आपकी लिवर की समस्या को बढ़ाने का दोस्तों काफ़ी हद तक जो रोल रहता है वो इसका भी रहता है। इसके अलावा दोस्तों आप ऐसी सब्जियों का प्रयोग करिए जैसे कि पालक, ब्रोकली, करेला, लौकी, टिंडा, गाजर, तुरई, चुकंदर, प्याज, अदरक। अंकुरित अनाज का दोस्तों आप प्रयोग कर सकते हैं। सुबह सुबह अंकुरित अनाज आप ले सकते हैं अपनी डाइट में। और अपनी लाइफ में दोस्तों कुछ ना कुछ एक्सरसाइज ज़रूर करिए, कुछ भी ऐसी फिजिकल एक्टिविटीज़ करिए जो कि आपकी बॉडी को अच्छा रखें। चाहे आप मॉर्निंग में वॉक करिए, योगा करिए, प्राणायाम आप कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी एक्सरसाइज ज़रूर करिए जो कि आपकी बॉडी को हेल्दी रखें। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो वीडियो को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ऐसी ही और भी वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, जिससे कि आगे भी दोस्तों आपको हमारी ऐसी ही आने वाली वीडियोस मिलती रहें और आप जुड़े रहें हमारे चैनल knowledge sathi के साथ। धन्यवाद।